बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? मैं हूं आपकी Play Group की टीचर। ये है आपका उर्दू का लेक्चर। सब बच्चे अपनी उर्दू की बुक खोलें, सफ़ा नंबर चौबीस। आज हम इस पे अम्मी की कहानी सुनेंगे, खरगोशनी अम्मी। चलिए मैं शुरू करती हूँ, सब बच्चों ने आराम से सुननी है स्टोरी, ठीक है? एक खेत के करीब एक खरगोशनी अपने चार बच्चों के साथ रहती थी। उसने ज़मीन खोदकर अपना बट बनाया हुआ था। वो सुबह खेतों से अपने बच्चों के लिए खाना लेने चली जाती। बच्चे अपने घर में दुबक कर बैठे रहते। वो उन्हें समझाती कि जब तक मैं ना आऊँ तुम घर से ना निकलना, ना किसी अजनबी से कोई चीज़ लेना, चाहे वो कितनी अच्छी चीज़ हो। वो कहीं साथ जाने को कहें तो ना जाना, वो कहें कि तुम्हारी अम्मी बुला रही है तो भी ना जाना। एक दिन वो अपने बच्चों को समझा रही थी। उसके पास ही एक खूनख्वार कुत्ता उसकी बातें सुन रहा था। उसे बहुत भूख लग रही थी। उसने सोचा इन बच्चों को मज़े लेकर खाता हूँ। जैसे ही वो रो जैसे ही वो दूर गई, कुत्ते ने अपने मुंह में गाजर लेकर उसके भट्ट में झांका। एक बच्चा तेज़ी से गाजर लेने आगे बढ़ा। सब ने उसे मना किया, नहीं नहीं, अम्मी ने कहा था कि किसी अजनबी से कोई चीज़ ना लेना। ये सुनकर वो खरगोश का बच्चा रुक गया। कुत्ते ने सोचा कुत्ते ने सोचा कुछ और करना चाहिए जो ये मेरे पास आ जाएं। वो पास के खेत से एक केला मुंह में दबाए आया और भट्ट में झांका। अब एक दूसरा खरगोश भागा, उसे केला बहुत पसंद था। सब ने फिर मना किया, याद नहीं अम्मी ने क्या कहा था कि कोई अजनबी कितनी ही अच्छी चीज़ दे ना लेना। कुत्ते ने सोचा ये तो बहुत फर्माबरदार और अपनी अम्मी का कहना मानने वाले बच्चे हैं, जल्द इनको किसी और तरह से धोखा देता हूँ। उसने जंगल की दुकान से खरगोशनी के चेहरे की तरह का मास्क लिया।
और पहनकर आ गया। अब तो सब बच्चे भागे और समझे कि अम्मी आ गई हैं। मगर उनमें से एक ठहरा। उसने गौर से देखा और पहचान लिया कि ये तो अम्मी नहीं है। सबको फ़ौरन रोका और कहा, नहीं नहीं, ये अम्मी नहीं हैं। आखिर कुत्ता सर झुकाए चला गया। अम्मी खरगोशनी जब आई तो सबने उन्हें ये वाक़या बताया। अम्मी ने सबको शाबाश दी और बहुत सी गाजरें भी दी। आपको भी कोई कोई भी बुलाए, कोई अजनबी, तो आपने उसके पास नहीं जाना और ना ही किसी से कोई चीज़ लेकर खानी है। सब बच्चों ने अपने मम्मा बाबा के साथ ही बाहर जाना है, ठीक है? किसी ने घर से बाहर भी नहीं जाना, ओके?